Everyone, खमागनी to all my beautiful ladies. अक्सर कई बार हम सोचते हैं कि हमारे वार्डरोब के अंदर सब कुछ इतना ज़्यादा इकट्ठा हो गया है कि नया कुछ लेने का दिल ही नहीं करता। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए इतना अच्छा एक आइडिया लेकर आई हूँ जिसके लिए आप सभी मुझे कॉम्प्लीमेंट करने वाले हो। आपको ये वीडियो पूरा लास्ट तक देखना है ताकि आपको चीज़ों का पता चल सके कि मैंने इसको कैसे यूज़ किया। आज का ये वीडियो होने वाला है एक ऐसी ट्रिक के बारे में जो कि अगर आप एक राजपूत हैं, राजपूत ब्राइड टू बी हैं, तो भी आपके लिए ये बहुत ज़्यादा काम आने वाली चीज़ हो सकती है। 2023 के अप्रैल मंथ में मैंने एक साड़ी का सूट सिलवाया था जो कि पोशाक थी और उसमें मेरा एक डांस वीडियो है, तो वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँगी, तो आपको वो फ़ोटो देख के आइडिया हो जाएगा। उसके बाद में वो सूट सिलवाने के बाद में मार्केट में हर जगह वो कपड़ा देखने के लिए मिल गया था, मतलब हर शॉप पे वो कपड़ा अवेलेबल था। तो ये देखकर आपको भी अब लगा होगा कि मैं आज के इस वीडियो में किस बारे में बात करने वाली हूँ। आज का ये वीडियो होने वाला है आप अपनी कैसे पुराना, आपके पास में अगर आपकी कोई पुरानी प्योर की साड़ी पड़ी है तो उससे पोशाक कैसे बनवाएं। आज का ये वीडियो उसी के बारे में होने वाला है क्योंकि मैंने एक बहुत ही ब्यूटीफुल सी पोशाक खुद के लिए क्रिएट करवाई है और मैंने ये कहाँ से करवाया है, किससे करवाया है, इसका जो फुल डिटेल है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगी, तो आप लोग वहाँ से जाकर इसको चेकआउट कर सकते हैं। तो देखिए, क्या आपको याद है ये वाली जो पोशाक है, क्या आपको लग रहा है कि ये मैंने कहीं से परचेज़ करी है? अभी मैं इसको आपको पूरा खोल कर दिखाऊंगी। मेरे पास में एक साड़ी थी, प्योर बंदेज की साड़ी थी और ये वाली ही वो साड़ी है। अगर आप इसको देखते हैं तो मैंने इसको पोशाक में कन्वर्ट करा लिया है। इसकी सिलाई मैंने कहाँ से करवाई है, मुझे कितना खर्चा हुआ है और इसमें मैंने क्या-क्या यूज़ किया है, वो सारा इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। So welcome to my channel, I hope you all are doing great my beautiful ladies. अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है then please do subscribe my channel, ताकि मैं इसी तरह के हैक्स एंड ट्रिक्स आप लोगों के लिए लेकर आती रहूं। क्योंकि कई बार क्या होता है, हम इतनी ज़्यादा महंगी पोशाकें परचेज़ करना नहीं चाहते हैं, बट फिर भी हमें कहीं फंक्शन में पहननी होती है तो हमें वो पोशाक परचेज़ करनी पड़ती है। और कई बार हमारे पास में इतनी ज़्यादा पोशाकें इकट्ठी हो जाती हैं कि उनको पहनना भी एक दो बार पहनी फिर पहनने का दिल भी नहीं करता। तो इसलिए एक बजट के अंदर मैंने ये वाली पोशाक जो है ओनली थ्री थाउजेंड रुपीज़ के अंडर बनवाई है। मैंने थोड़े टाइम पहले मैंने इस साड़ी को दो बार वेयर किया था और वो फ़ोटो भी मैं आपको यहाँ पे शो कर दूँगी तो आपको एक बार आइडिया लग जाए। मैंने ये jhothwara में एक शॉप है जहाँ से परचेज़ करी थी और अराउंड साढ़े बारह सौ रुपये के आसपास में मुझे ये साड़ी अवेलेबल हो गई थी और एकदम प्योर बंधेज वाला कपड़ा है, इतनी ज़्यादा सिल्की है। और आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो कलर है वो रॉयल ब्लू कलर है और बंधेज में ये पोशाक थी, बंधेज में ये साड़ी थी और इस साड़ी को मैंने टू टाइम्स वेयर किया था और उसके बाद में मैंने इसकी इतनी सुंदर पोशाक बनवाई है जो कि मैं अगले वीडियो में वेयर करके आप लोगों को इसके फ़ोटोज़ मैं शेयर करूँगी, तो आप मुझे कमेंट करके बताना कि ये कैसी लग रही है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कि मैंने ये कहाँ से परचेज़ करी थी। jhothwara में एक शॉप है, उस शॉप का नाम अभी एक साल कंप्लीट होने वाला है तो मुझे आइडिया नहीं है, बट चांदनी ज्वेलर्स जो हैं उनके जस्ट सामने वो शॉप थी और वहाँ से मैंने ये पोशाक परचेज़ करी थी जिसको मैंने टू टाइम्स वेयर किया है और अच्छे से मेरे मेरे पास में इसके फ़ोटोज़ हैं। बहुत ही सुंदर साड़ी थी, प्योर की साड़ी है और अल्ट्रा लग्जरी इसका फैब्रिक है। प्योर जो एकदम सॉफ्ट वाला जो प्योर होता है, ठाकुर जी प्योर, वो वाली ये साड़ी थी। और मुझे उस टाइम लास्ट अगस्त जो था उस टाइम सेल चल रहा था तो मुझे इतने सस्ते में ये साड़ी मिल गई। और आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये इसकी कुर्ती है इस साड़ी का। यहाँ पे इस मैंने ये पोशाक जहाँ से सिलवाई है उन टेलर की डिटेल्स भी मैं आप लोगों को दे दूँगी, तो आप लोग देख सकते हैं। ये यहाँ पे इसका ये गला है, इसमें मंगजी यूज़ करी गई है और एकदम ब्राइट ब्लू कलर जो होता है आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। अगर मैं इसको वेयर करूँगी तो ये कैसी दिखेगी। और अगर आप कम से कम अगर ये बंधेज वाली पोशाक अगर मार्केट में ख़रीदने जाते हैं तो लो क्वालिटी की पोशाक भी अगर आपको हाफ प्योर में मिलती हैं तो वो पोशाक आपको चार हज़ार रुपये से कम बिल्कुल नहीं मिलेंगी। और इससे भी अगर लोअर क्वालिटी का कपड़ा है तो वो आपको तीन हज़ार रुपये से कम नहीं मिलने वाली है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इसका ये देखिए इतनी ज़्यादा लाइट वेट है। अगर बहुत ज़्यादा कपड़ा होता, ये मेरी कुर्ती है, आप इसको देख सकते हैं इस तरीके से मैंने इसको क्रश करा है और ये इस तरीके से इतना सा कपड़ा है कुर्ती का, तो आप सोचिए ये कितनी ज़्यादा सॉफ्ट होगी। इसका कपड़ा सॉफ्ट है और ये मेरी कुर्ती है। इसके बाद में मैं आपको शो करती हूँ कांचली का किस तरीके से बनवाया गया है, नॉर्मल जो पोशाक बनती है जिस तरीके से, और कोई इसे कह नहीं सकता कि मैंने ये साड़ी से बनवाई है। इसमें भी आप लोग ये देखिए, इसके भी नीचे मंगजी यूज़ करी गई हैं और इसमें पिंक कलर के यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसमें पिंक कलर का छोटे-छोटे से बंधेज दिए गए हैं। तो जो ओढ़नी है वो सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है यहाँ पे। तो तेरह सौ रुपये की मेरी साड़ी थी, पाँच सौ रुपये मैंने इसकी सिलाई के दिए और उसी पाँच सौ रुपये में सिलाई भी थी, मंगजी भी थी, उन्होंने अस्तर का उन्होंने किया क्योंकि वो मेरे बहुत ज़्यादा मेरे फैमिली टेलर रहे हुए हैं, तो बहुत मेरे जितने भी कपड़े होते हैं मैं वहीं से सिलाई करवाती हूँ। अब नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं इसके ओढ़ने के बारे में। ये मैंने कहाँ से बनवाया है, इसकी प्राइस क्या है और इसका ये डिज़ाइन आप लोग देख सकते हैं। ये मैंने कस्टमाइज़ करवाई है और इसमें ये नीचे गोटा लगाया हुआ है और यहाँ पे इस तरीके की डिज़ाइन है। मेरी एक पोशाक है, उसके ओढ़ने में भी सेम ये जाल वाला, ये तारी का जाल है, तो ये बहुत ज़्यादा अल्टीमेट लुक क्रिएट करता है, आपको सोफिस्टिकेटेड लुक देता है। अगर आप पूरे, आपके पूरे पोशाक में कहीं पे काम नहीं है तो इस तरीके के काम वाला छोटा जो थोड़ा सा मिनिमम जो वर्क हो, जैसे कि मैंने ये वाली ओढ़नी अभी पहन रखी है, इस तरीके का गोटा पत्ती का काम हो तो वो भी बहुत ज़्यादा यूनिक लगता है, रॉयल दिखता है, क्लासिक दिखता है। बहुत ज़्यादा तड़क भड़क वाली पोशाकें अभी ट्रेंड में नहीं हैं। आप कौन सी पोशाकें ट्रेंड में हैं उसका मैं एक अलग वीडियो क्रिएट कर दूंगी। तो या आप यहाँ पे देख सकते हैं इसके अंदर भी पिंक कलर के ये वाला देखिए, ये भी प्योर की ओढ़नी है, हो जाता है। तो टोटली पैंतीस सौ या चार हज़ार के आसपास में ये आपको प्योर की पोशाक, और जिस तरीके से आप इसको डिज़ाइन करवाना चाहते हैं, अगर आप इसमें खर्चा और कम चाहते हैं तो आप जो गोटा आता है उस गोटे को यहाँ पे लगवा सकते हैं, आपके स्लीव्स के ऊपर लगवा सकते हैं। और ओढ़नी पर भी इसकी जो किनारी होती है यहाँ पे सिर्फ गोटे वाला काम भी लगा सकते हैं। अगर आप 40 से 50 के बीच में हैं और कुछ इतना सिंपल पहनना चाहते हैं जो कि यूनिक भी लगे, और एक इसी तरीके का पोशाक मैंने करवा चौथ के लिए डिज़ाइन करा है जो कि मैंने खुद से वो भी साड़ी से करा है, तो वो भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में शो करूंगी कि वो किस तरीके की पोशाक, वो रेड कलर का है और इससे भी ज़्यादा लग्जरी पोशाक वो क्रिएट हुई है, वो भी मैं आप सब लोगों के साथ में शेयर करूँगी। आपको ये कंटेंट कैसा लगा please do comment on this video, क्योंकि कई बार क्या होता है आप लोगों के एप्रिसिएशन की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। जब आप लोग कहते हैं कि इस पे वीडियो बनाइए, इस टाइटल पे वीडियो बनाइए, ये वाला टॉपिक लीजिए, तो मुझे बहुत अच्छा फील होता है और तभी मैं खुद को इनकरेज कर पाती हूँ कि मैं आप लोगों के लिए वीडियोस लेकर आऊँ। तो आज का ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, क्या मेरी ये पोशाक सुंदर है या नहीं, इसको वियर करके मैं नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी कि ये पोशाक कैसी लगी है मुझ पे, और अलग से इसके शूट के पिक्स वगैरह, वीडियोस वगैरह वो मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी। तो आप बताएंगे मुझे आज का ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.